तो hello guys, Cook With Ranu Hindi kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं किचन में बनाने वाली हूँ वेजिटेबल्स मिक्स Spicymasalakhichadi, जो खाने में काफ़ी बढ़िया और काफ़ी टेस्टी लगती है जब इसे हम गर्मा गर्म घी के साथ सर्व करते हैं। तो खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल ले लिए हैं और इन्हें अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम चावलों को सबसे पहले वॉश कर लेंगे दो से तीन पानी से, जिससे चावलों की सारी डस्ट वगैरह है वो निकल जाए। तो यहाँ पर हमने पानी ऐड कर दिया है चावलों को अच्छे से वॉश करने के लिए, और हम हल्के हाथों से इसी तरह से और मसल लेंगे चावलों को, और दो से तीन पानी से हमें इन्हें अच्छे से वॉश कर लेना है, जिससे इनकी जो डस्ट वगैरह है जितनी भी वो सारी निकल जाए। तो यहाँ पर चावल अच्छे से मैंने वॉश कर दिए हैं और अब इसमें हम आधा कटोरी यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। जिस कटोरी से हमने चावल लिए थे उसी कटोरी से आधा कटोरी पानी ऐड करके हम 10 मिनट के लिए साइड रख देंगे, जिससे चावल हमारे थोड़े भीग जाएंगे। तब तक हम बाकी के काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार लविंग ली है, आठ से दस काली मिर्च ली है और एक इलायची ली है। आप चाहे तो काली इलायची भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर हरी इलायची ली है। इसका हम मोटा दरदरा चूड़ बना लेंगे और दो से तीन यहाँ पर मैंने तेज़पात लिए। तो इलायची लविंग को मैंने कूट दिया है मोटा दरदरा और उसे भी साइड रख दिया है। और अब यहाँ पर हम मसाला बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसका भी घोल बना के साइड रख देंगे, ये भी भीग जाएगा जब तक हम मसाले वगैरह और भूनेंगे जो खड़े मसाले हैं वो। तो अब हमारा यहाँ पर कुकर भी गर्म हो चुका है, तो इसमें हमने ऑयल ऐड कर दिया है और एक चम्मच जीरा ऐड कर दिया है। जीरा भुन गया है तो दो से तीन तेज़पात ऐड किए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बड़ी प्याज कट की थी वो ऐड कर दी है। प्याज को हम भून लेते हैं थोड़ा अच्छे से, हल्का गोल्डन होने तक। उसके बाद यहाँ पर चार से पाँच स्पाइसी हरी मिर्ची कट की थी वो भी ऐड कर दी है, इसे भी थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। और उसके बाद जो हमने मसाले का घोल बनाया था वो भी ऐड कर दिया है और मसाला हमारा भुन गया है। तो अब यहाँ पर जो हमने लविंग और जो काली मिर्च इलायची का पाउडर जो बनाया था वो ऐड किया है। उसके बाद हमने टमाटर यहाँ पर दो चॉप किए थे वो ऐड कर दिए हैं और मटर पचास ग्राम और थोड़ी सी यहाँ पर एक शिमला मिर्ची और थोड़ा सा फूल गोभी, दो आलू। आलूओं को थोड़े बड़े बड़े पीसेस में कट करना है, फूल गोभी को भी थोड़े बड़े बड़े पीसेस में कट करना है, जिससे कि हम जब भी चा जो खिचड़ी हम पकाएंगे एक सीटी लगाए तो आलू गले नहीं, ठीक ठीक मतलब बॉयल हो जाए अच्छे से और खड़े रहने चाहिए।
तो उन चीज़ों को भी हमने एक से दो मिनट तक भून लिया है। उसके बाद ये मैंने थोड़ी मोटे मोटे धनिया, जो धनिए में थोड़ी जो जो जड़ वगैरह सी थोड़ी रहती है ना तो वो थोड़ी सॉफ्ट रहती हैं तो उन्हें मैंने कट करके ऐड किया है और जो आधा बच गया उसका मैं चटनी बना लूँगी, क्योंकि मैं जो ऊपर का धनिया होता है वो निकाल के रख लेती हूँ सब्ज़ी में ऐड करने के लिए, जो नीचे का रह जाता है थोड़ा सा वो मैं कट करके उसका चटनी बना लेती हूँ, उसे वेस्ट नहीं करती हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पर चावल ऐड कर दिए हैं और चावलों को अच्छे से हम चला लेंगे, बढ़िया से मिक्स कर देंगे। एक से दो मिनट तक हमें चावलों को भूनना है। तो चावलों को अच्छे से मिक्स कर दिया है मसाले के साथ और अब हम इसमें हम पानी यहाँ पर ऐड करेंगे। तो पानी हमें उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी हमने यहाँ पर पानी ऐड किया है, एक कटोरी और हाफ, तो डेढ़ कटोरी पानी ऐड कर दिया है। और आधा कटोरी हमने पहले चावलों में ऐड कर दिया था भिगाने के लिए, तो वो पानी भी चावलों वाला भी साथ में आ गया है। तो इस तरह से देखा जाए तो हमने दो कटोरी टोटल पानी ऐड किया है और दो कटोरी से चावल एकदम बढ़िया परफेक्ट जो हमारी खिचड़ी है वो बन के रेडी होगी। और कुकर को मैंने ढक दिया है। अब हम मीडियम आंच पे सिर्फ एक सीटी लगाएंगे चावलों में। उसके बाद हमें कुकर साइड रख देना है दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए। जब इसका प्रेशर अपने आप निकल जाए उसके बाद हमें कुकर को ओपन करना है। तो अभी हमारी खिचड़ी बनके रेडी हो गई है, काफ़ी बढ़िया खिचड़ी बनी है। और अब हम जो खिचड़ी है वो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें क्या होता है, जब खिचड़ी बन जाती है तो सारे मसाले हैं ना जो सब्जियां वगैरह वो ऊपर आ जाती है। तो हमें साइड से ही चावलों को चलाना है, इससे टूटेंगे भी नहीं चावल और आराम से मिक्स भी हो जाते हैं। तो सारे जो वेजिटेबल्स हैं वो ऊपर आ जाते हैं बनने के बाद, तो वो हमें मिक्स करने होते हैं चाव चावलों के साथ। तो अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है, ऊपर से कटा हुआ धनिया ऐड किया है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं हमारी मसाला खिचड़ी खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, एकदम स्पाइसी बनी है और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी खिचड़ी बनी है। और आलू बिल्कुल भी इसमें घुले नहीं है और जो हमने मटर जो बटाना ऐड की है वो भी बिल्कुल नहीं घुले हैं। फूल गोभी एकदम बिल्कुल खड़े खड़े हमारे वेजिटेबल्स हैं और हमारी खिचड़ी बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हुई है। तो गाइज़ अगर आज की हमारी मसाला खिचड़ी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.